साल 2020 में हंसल मेहता और तुषार हीरानंदानी की जोड़ी SCam 1992 फीट में हर्षद मेहता की कहानी लेकर आई थी। वो शख्स जिसकी वजह से स्टॉक एक्सचेंज सेबी और यहां तक कि प्रधानमंत्री कार्यालय तक की नींद हराम हो गई थी। अब तीन साल बाद scam 2003 the telgi story के साथ यह जोड़ी फिर हाजिर है। इस बार कहानी घोटालेबाज abdul karim telgi की है। यह सच्ची कहानी पत्रकार संजय सिंह की लिखी किताब telgi scam रिपोर्टर की डायरी से ली गई है। सीरीज की कहानी तेलगी के तीस हजार करोड़ के स्टाम्प पेपर घोटाले के इर्द गिर्द बुनी हुई है। यह abdul karim telgi के ऊंचाइयों तक पहुंचने और गिरफ्तारी तक की यात्रा पर ले जाती है। ट्रेन में फल बेचने वाला abdul karim telgi एक दिन देश का सबसे कुख्यात घोटालेबाज बनेगा, ये किसी ने नहीं सोचा था। तेलगी गगन देवरियार का जीवन संघर्षों से भरा रहा, इससे कोई इनकार नहीं है। सबसे दिलचस्प कि वह बाकी घोटालेबाजों के उलट कोई ऐसा इंसान नहीं था जिसकी पर्सनैलिटी या लाइफस्टाइल चर्चा में रही हो, फिर भी वह करोड़ों रुपए के घोटाले का सरगना बन गया। तेलगी की सरलता, उसकी सादगी को देखकर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था कि वह इतनी बड़ी धोखाधड़ी करने की नीयत रखता है। शोरन हंसल मेहता यह बखूबी जानते हैं कि पर्दे पर सबसे महत्वपूर्ण है कास्टिंग। SCam 1992 फीट में प्रतीक गांधी ने बिग बुल हर्षद मेहता का किरदार निभाया और रातों रात स्टार बन गए। इस बार गगन देवरियार इस शो को बड़ा बनाने और इस शो से बड़ा बनने के लिए तैयार हैं। ऐसा इसलिए भी है कि वह न सिर्फ असली तेलगी की तरह दिखते हैं, हैदराबादी भाषा के साथ ही वह किरदार की बारीकियों को भी बड़े बेहतरीन ढंग से पहचान गए हैं। डायरेक्टर तुषार हीरानंदानी ने गगन देवरियार से उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस करवाई है और वह इसके लिए तारीफ के हकदार हैं। इसके लिए कास्टिंग निर्देशक मुकेश छाबड़ा की नज़रों को भी दाद देनी होगी।